हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। तो अभी हो रहा है शाम के पाँच बजे का टाइम और मैं जाती अभी अपने लिए चाय बनाने के लिए। तो मैंने सोचा कि चलो सबसे पहले मैं ब्लॉग की स्टार्टिंग कर लेती हूँ, नहीं तो फिर भूल जाती हूँ स्टार्टिंग करना। और चाय पीने के बाद आप लोगों के साथ एक रेसिपी शेयर करूँगी, तो आप लोग बने रहना मेरे साथ में। तो फ्रेंड्स, अब हम बनाने शुरू करते हैं अपनी सब्ज़ी को, जो कि मैं बनाने वाली हूँ बेसन से। और हमारे यहाँ पे इनको बेसन के गूलर बोला जाता है। आप लोग वीडियो देखने के बाद मुझे कमेंट में बताना कि आप लोगों के यहाँ पर इस सब्ज़ी को क्या बोला जाता है। तो मैंने यहाँ पर 200 ग्राम बेसन ले लिया है। तो मैंने इस बेसन को अपनी फैमिली के हिसाब से लिया है, आप लोग अपने हिसाब से ले लेना, जितनी भी आपकी फैमिली हो उसी हिसाब से आप लोग बेसन लेना। और मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा नमक, आधी चम्मच। और बस अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालने के बाद एक टाइट सा डो बना लेंगे हम इसका। बेसन को मैंने यहाँ पे अच्छे से टाइट करके गूँथ लिया है और ये जो थाली में है ना चिपकता रहता है बार बार, तो मैंने यहाँ पे लगा दिया है थोड़ा सा तेल। तेल लगा के इसको और भी अच्छे से सॉफ्ट कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने बेसन को अच्छे से सॉफ्ट कर लिया है मसल मसल के। तो बस अब चलते हैं इसके गुलर बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे हमने बेसन ले लिया है और इसको थोड़ा थोड़ा तोड़ के ऐसे करके और बस इसको हाथ से थोड़ा सा पतला पतला ऐसे करके लंबे से लंबा लंबा कर लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से कर लेना है और हम इसको फिर बीच में से थोड़ा सा पतला पतला कर लेंगे और भी ज़्यादा। और आप लोग ऐसे ही हाथ पे ही पतला पतला कर सकते हैं और थाली में रख के पतला पतला कर सकते हैं। और उसके बाद ऐसी जैसे कि मैंने बनाई है ना एक रिंग जैसी, जैसे एक रिंग होती है, तो बस ऐसी ही सारी बेसन की हमें रिंग टाइप की बना लेनी है, छल्ले जैसी। तो अभी मैं इस सारे बेसन की बना लेती हूँ क्योंकि इसको बनाने में ना काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और मैं इतनी देर तक आप लोगों को दिखाती रहूँगी तो आप लोग हो जाओगे बोर। तो इसी वजह से मैं सबको बना लेती हूँ और बनाने के बाद आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने उस बेसन की सारी रिंग्स बना ली हैं और इनको लग, बनाने में ना काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। और अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं इनसे क्या बनाने वाली हूँ। तो हम बनाने वाले हैं आज बेसन से गूलर की सब्ज़ी। तो हमारे यहाँ तो इनको गुलर ही बोलते हैं। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं चल के। इधर रख दिया है मैंने एक बर्तन में पानी जो कि गर्म हो चुका है और जो हमने ये बेसन की रिंग बना के रखी थी वो मैं इस पानी में डाल देती हूँ उबलने के लिए। तो गर्म पानी में मैंने इन सभी को डाल दिया है और इनको कुछ देर के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये उबल के अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं, क्योंकि अभी ये कच्चा बेसन है तो उबल के ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, कच्चापन इसका सारा ख़त्म हो जाएगा। तो इधर मैंने अभी दो प्याज ले लिए हैं, अपना मसाले की हम तैयारी कर लेते हैं। दो प्याज ले लिए हैं, चार हरी मिर्च ले ली हैं, चार लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और थोड़ा सा जीरा, दो काली मिर्च और दो लौंग ले लिए हैं। इन सभी का मैं पेस्ट बना लेती हूँ।
तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा पेस्ट बन के हो चुका है तैयार और जो हमने अपनी बेसन वाली ये रिंग्स जो थी वो भी सारे हमारे उबल के हो चुके हैं तैयार। अभी हम गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और फिर हम सब्ज़ी फ्राई करने की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने रख दिया है कढ़ाई और इस कढ़ाई में डाल दिया है तेल। तेल हमारा गर्म हो चुका था तो मैंने जीरा डाल दिया है। अभी जीरा हो जाएगा तो जो हमने पेस्ट बना के रखा है अपना लहसुन प्याज वगैरह का, वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो प्याज का पेस्ट मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अभी इसमें थोड़े से सूखे मसाले भी ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कलर वाली देगी मिर्च डाल दी है और थोड़ी सी जो हम रोज़ खाते हैं वो वाली मिर्च डाल दी है। थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है और हल्दी पाउडर डाल दिया है और नमक तो मैं भी नहीं डाली, नमक मैं बाद में डालूँगी। और इन सभी को अच्छे से हम मिक्स करके और अच्छे से भून लेते हैं जब तक ये तेल ना छोड़ दे। तो आप लोग देख सकते हैं हमारा मसाला भी अच्छे से भुन चुका है, तेल भी ऊपर आ गया है। तो अब हम इसमें अपने गूलर डाल देंगे जो कि हमने उबाल के रखे हुए हैं। यहाँ पे हमने गूलर डाल दिए हैं और जो भी बेसन के साथ वाला पानी था वो भी मैं, मैंने इसमें डाल दिया है। बाकी अभी पानी थोड़ा सा कम है तो मैं सिंपल पानी इसमें डाल दे रही हूँ। और इस सब्ज़ी को हम चावल के साथ भी खा सकते हैं और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी ये सब्ज़ी और आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना एक बार, बहुत ही अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। पानी आप लोग अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं इसमें, अगर कम ग्रेवी वाली चाहिए तो कम डाल लेना, ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा डाल लेना। और मैंने इसमें साथ में डाल दिया है थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और साथ में डाल दिया है थोड़ा सा नमक, क्योंकि अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला था। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करके और थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ दूँगी बनने के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारी सब्ज़ी बनके हो चुकी है एकदम तैयार और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी। मेरे बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। और आप लोगों को कैसी लगी एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना और मेरे वीडियोज़ अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और एक साथ में एक लाइक भी कर देना और जो भी चैनल पर नया हो वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।